हलो एन वेलकम मैं हूँ अमित दीकशित और आप देख रहे हैं AD Education YouTube चैनल जहां आपको मिलते हैं वालरी एजुकेशनल एड़ चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन को साथ ही दबाईए बेल आइकन को लेटेट वीडियो अपडेट के लिए दोस्तों Career Guide Series की इस वीडियो में मैं आप से आज जो information share करने वाला हूँ वो है hardware और networking career के बारे में hardware और networking career एक ऐसा career field है जो कि opportunity देती है आपको मौका देती है कम समय में अच्छी salary पाने का एक अच्छा career setup करने का आज मैं इसकी पूरी information आप से share करूँगा कि किस तरह से आप hardware networking के career को चूस कर सकते हैं कैसे इसमें आगे बढ़ सकते हैं कौनसे institutions हैं कौनसे certifications आप कर सकते हैं और किस तरह से आप आगे बढ़ सकते हैं और क्या salary रहेगी क्या positions इसमें मिलती है क्या post ups को offer होती हैं सब मैं आज इस वीडियो में आपको clear करूँगा तो आप जरूर देखें आप करना चाहते हैं अगर यह course यह इस फील्ड में करियर बना चाहते हैं या किसी को suggest करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम चुरू करते हैं कि hardware networking क्या होता है देखें hardware और networking का अर्थ में आपको बता देता हूं hardware का मतलब होता है computer की field में कि जो भी चीज आपको जैसे की computer का monitor हो या CPO हो या अपना keyboard हो mouse हो hard disk हो कोई भी ऐसी चीज जो कि आपको physically दिखाई देती है चाहे वो printer हो CD हो कोई भी चीज जो आपके एक तरह से वो सब hardware है जो आपको computer के अंदर या बाहर जिसे आप देख सकते हैं चूँ सकते हैं वो सभी hardware के अंतरकत आता है चाहे वो hub हो, routers हो, कई चीज़ें होती है इसके hardware के अंतरकत तो यह hardware होता है और networking की मैं बात करूँ तो networking का अर्थ होता है कि जब दो computer या दो से उससे जादा computer एक साथ इस तरह से जोड़े होते हैं कि आपस में information share करते हैं उनके resources या कोई printer या कोई भी ऐसे resources को share करते हैं तो वो एक network कहलाता है यानि कि आप यह समझ लिए कि network आज आप जो कुछ जिसे internet यूज कर रहे हैं तो वो भी network है जब बहुत सारे computers आपस में connected होते हैं किसे ना किसी तरीके से और information share करते हैं जानकारियां share करते हैं resources share करते हैं अब वो चाहिए एक जगा पर हो सकता है या एक शहर के बीच में या पूरे देश के बीच में हो सकता है पूरी country में हो सकता है तो यह सभी networking के अंतरगत आता है यह बहुत ही technical काम होता है तो यह दो चीज़ें रहते हैं hardware और networking अब यह तो हो गई definition simple शब्दों में अब जो लोग इसमें करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए जानना चाहेंगे कि कौन इसमें eligible होता है तो इसको कौन कर सकता है यह मैं आपको बता देता हूं देखे जो भी इसकी जो minimum minimum जो qualification इसमें चाहिए वो है 12 पास यानि कि हाँ आप 12 पास भी है तो इसमें करियर स्टार्ट अपना कर सकते हैं यह इसकी सबसे अच्छी बात है इसमें आप 12 पास होने पर अपना करियर स्टार्ट करें इसमें अलग तरह के कोर्स होते हैं चाहिए वो certification courses हो डिगरी courses हो डिपलोमा courses हो आप जैसे अपने अपनी जो skill बढ़ाना चाहते हैं जो आपको सूट करता है वो कर सकते हैं minimum 12 पास है तो आप इसमें start कर सकते हैं इसकी जो duration रहती है course की वो लगभग start होती है एक से डेर साल का course हो सकता है 12 पास candidates के लिए और आगे आप जैसे भी इसमें बढ़ना चाहते हैं आप आगे बढ़ सकते हैं तो इसका minimum qualification जो मैं आपको बता दी है कि वो हो सकत यह है कि आप 12 पास है तो आप इसको आगे कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं तो अगर आप इसमें करना चाहते हैं degree courses और degree courses भी available हैं और कई जगा post-quisition courses भी आप द करने के लिए क्या करना होगा तो देखे सबसे पहले आपको करना होगा किसी अच्छी सी institution से एक अच्छा सा जो बेस्ट courses हैं अविलेबल हैं hardware networking की field के तो वह आप कर सकते हैं जानी मन institutions देश भर में हैं आपको मैं बताऊंगा आगे तो उन से आप एक अच्छा सा course करें जो भी उसका diploma है डिग्री है जो भी आप करना चाहते हैं वो कर रहें और उसको करने के बाद आप को साथ में कुछ certifications होते हैं जो कि कई बड़ी companies के द्वारा बहुत बड़े players हैं जैसे की मैं बात करूं Microsoft है या Cisco है या फिर Red Hat है इनके द्वारा कुछ certifications कराये जाते हैं उनको अगर साथ साथ में अपने course के सांत में clear कर ले थे हं उनका एक्जाम होता है उसको आप अलग से दे सकते हैं और अगर आप उन certification को clear कर लेते हैं अब certified हो जाते हैं तो आपको ये बहुत चांसे बन जाते हैं कि जो डेश की टॉप companies जो कि जानि-मानी companies हैं उनमें आप काम कर सकते हैं, start कर सकते हैं अपना career यह certificate साथ में क्लियर करने का यह benefit होता है आपके लिए और सादरन तोर पे अलग से भी आप hardware networking course कर सकते हैं पर यह certification आपको best advance देते हैं आगे career में बढ़ने के इस field में तो अब वह कौन सी certification वह आप कर सकत है जैसे कि CCNA है CC ENT है और इसी टाइप के कोई और जो की स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होंगे यह सब कराता है और Microsoft के हैं तो Microsoft V MCSC है MT है और भी ऐसे टाइप के सर्टिफिकेशन इसके तरह द्वारा Microsoft के द्वारा भी एक्जाम होते हैं इनको आप क्लियर कर सकते हैं रेड़ेट का सर्टिफिकेशन होता है वो भी आप क्लियर कर सकते हैं और भी कई सर्टिफिकेशन इंटरनेशनल लेवल के होते हैं जब आप किसी इंस्ट्यूटिशन को जॉइन करेंगे वहां आपक आपको यह बता देता हूं कि आप इसमें किस-किस तरह की पोस्ट आपको मिल सकते हैं देखिए एक अच्छे कोर्स करने के बाद में सर्टिफिकेशन के बाद में आपको सिस्टम एनलिस्ट सिस्टम नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की फील्ड में, सर्विस इंजिनियर की फील्ड में, टेकनिकल सपोर्ट में, बीपियोज में, इस तरह से कई पोस्ट होती हैं, जो कि आप कर सकते हैं, अब इसमें सबसे बड़ी बात ही होती है, यह एक ऐसी अपॉर्चुनिटी देता है, आपको क्योंकि आजकल नेटवर्क कंप्यूटर हर जगा हैं, आप अगर एक शोरूम की बात करें, चाहिए वो किसी कंपनी, कोई भी कंपनी हो, या कंप्यूटर कंपनी हो, या कोई भी कॉलेज हो, स्कूल हो, आप किसी का भी नाम ले, तो हर जगा, कंप्यूटर का नेटवर्क है, कंप्यूटर हैं, तो उन एच्छा मौका देता है आपको चाब एडूकेशन फील्ड हो, मेडिकल फील्ड हो, साइन्स की फील्ड हो, होटल मेनेजमेंट की हो या फिर टेकनिकल इंस्टूशन हो, या मैनेजमेंट इस्टूशन हो, कोई भी हो कमपनी हो, तो सब जगाए यह अविलेबल हैं, इसकी जॉ अब हम बात करते हैं उन इंस्ट्यूशन की जहां से आप ये कोर्स कर सकते हैं वैसे तो कई कॉलेज़ हैं अलग अलग शहरों में होते हैं आप गूगल पर सच करके देखेंगे तो अपने शहर में कई बड़े-बड़े कॉलेज़ के नाम आ जाएंगी जिसमें सर्टिफिकेशन कराते हैं डिप्रोमा डिग्री देते हैं पर कुछ ऐसे नाम बता देता हूं प्रवे इं कॉलेज़ हैं इसके स्पेशल अगर आप कॉलेज में अडमीशन लेना चाहते हैं तो और बहतर है आप अपने शहर के कॉलेज़ों को सर्च कर सकते हैं गूगल पर इसकी जानकारी मिल जाती है जो मैंने बेसिक इंस्टिटूशन से वो आपको बता दी है इन से भी आप करें हैं और 12 पास केंडियेड एक डीसेंट वन तू वन एनाफ एर का डिप्लोमा कर लेता है इसमें तो स्टार्ट कर सकता है अपना करियर 10 तू 12 थाउजन से स्टार्टिंग लोकल अगर आप कहीं जॉब करना चाहते हैं अगर किसी अच्छी कंपनी में होता है तो यह और ज्या प्रॉब्लम नहीं है आपको कंप्यूटर नेटवर्किंग फील एक ऐसा ऑप्शन देती है जिसमें आप जल्दी शुरूबात कर सकते हैं और कुछ एक्स्पिरियंस लेकर आप इसमें अच्छा स्ट्रॉंग करियर बना सकते हैं तो इस ऑप्शन को आप कंसिडर कर सकते हैं और दूसरों को भी सजेस्ट कर सकते हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही सीखते रहें अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चानल को